इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे कि जब भी एक प्रेग्नेंट लेडी है उनके बच्चे का headdown पोजीशन जाता है, यानी कि जब भी बच्चा खिसकता है नाभि के निचले हिस्से और पेल्विक रीजन तक जाकर पहुंच जाता है, उस केस में एक प्रेग्नेंट महिला को अपने शरीर के किन हिस्सों में दर्द होता है, साथ ही साथ बच्चे की जो हलचल है वो कहाँ पे फील होती है और एक प्रेग्नेंट लेडी जो है उनके खान पान और इन सारी चीज़ों में वो खुद ही चेंजेस लेकर आती हैं। तो ओवरऑल इस वीडियो के अंदर मैं कुछ सीक्रेट तरीका बताऊंगी जिससे कोई भी महिला अगर इस वीडियो को देख रही है तो उनको ईजिली पता चल जाएगा कि उनका जो बच्चा है वो ऑलरेडी headdown कर चुका है या अभी headdown करने के कहने का मतलब है कि रास्ते में है या फिर headdown अब तक नहीं हुआ है। जिनका headdown नहीं हुआ है उनके लिए भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें एक तरीका बताऊंगी जिससे ईजिली बच्चे का headdown चला जाता है। और अगर ऑलरेडी हो चुका है आपके बच्चे का headdown तो जानिए कैसे कंफर्म होने के लिए उन सारे लक्षण को इस वीडियो में देखिए। तो चलिए गाइस, मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। अगर पहली बार आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो हम यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं, एक प्रेग्नेंट महिला के शरीर में जब भी बच्चे का headdown जाता है वो कब जाता है? वो मोस्टली 30 से लेकर 34 वीक के बीच लगभग सभी महिलाओं का चला जाता है। लेकिन वही कोई प्रेग्नेंट लेडी है जिनके बच्चे का headdown जो है वो अभी तक नहीं गया है, कहने का मतलब है कि उनका 36 वीक हो गया, 37 8 वीक तक हो गया, अब उनको क्या करना चाहिए? देखिए गाइज, अब आपको सिर्फ इंतज़ार करना चाहिए क्योंकि इंतज़ार करने पे कई बार बच्चे जो होते हैं वो खुद ही headdown कर लेते हैं। अब मैं एक लक्षण की बात करूँ, एक लक्षण जो कंफर्मेशन देता है। अगर सबसे पहले अगर लक्षण की बात करें, नंबर वन लक्षण की, जब भी बच्चे headdown पोजीशन में जाते हैं इस केस में क्या होता है कि आपके पेट का ऊपर वाला पोर्शन थोड़ा सा फ्री हो जाता है, कहने का मतलब ऊपर वाला पोर्शन थोड़ा सा खाली हो जाता है। इस केस में जो प्रेग्नेंट लेडी है उनको भूख बहुत ज़्यादा लगती है, तो भूख ज़्यादा लगती है तो आपकी डाइट उस टाइम बढ़ जाती है जैसे ही बच्चा headdown में जाता है। और साथ ही साथ जब आप खाना अच्छे से खाने लगते हो, डाइजेशन आपका अच्छे से होने लगता है, तो फिर तो सारी दुनिया थोड़ी-थोड़ी अच्छी लगने लगती है। तो ये एक ऐसा सिचुएशन होता है प्रेगनेंसी के दौरान कि हम खाना नहीं पा-, खा पाते हैं, डाइजेशन में भी प्रॉब्लम आती है, तो सारी चीज़ें अच्छी नहीं लगती है। लेकिन headdown के बाद अचानक से आपके शरीर में आपको खुद को ऐसा लगेगा कि काफ़ी एनर्जेटिक फील कर रहे हो। क्यों? क्योंकि इसका सीधा सा यही कारण है कि आपके बच्चे का headdown जा चुका है। सेकंड पॉइंट की बात करें तो पेट के शेप में बदलाव की बात करें तो उसमें भी अचानक से एक बहुत बड़ा बदलाव आ जाता है। अगर आपका पेट जो है छोटा है, बड़ा है, ऊपर में निकला हुआ है, तो इससे सबसे बड़ा चीज़ इसमें जो अपीयर होता है वो है कि नाभि के नीचे में पेट आपका उठ जाता है। कहने का मतलब है पेट नीचे की तरफ झुका हुआ इस शेप में आता है। जैसे इस बेली के शेप को देखकर आप इजीली समझ सकते हैं कि इनका जो headdown है बच्चे का, वो headdown ऑलरेडी हो चुका है, बच्चा खिसक चुका है, जा पहुंचा है पेल्विक रीजन तक। तो ये भी पहचानने का एक तरीका है। और अगर मैं यहाँ पे थर्ड पॉइंट की बात करूँ, तीसरे पॉइंट के अंदर बात किया जाए तो आप जहाँ से आपका डिस्चार्ज आता है उस डिस्चार्ज में एक चेंजेस आने लगती है। डिस्चार्ज पहले से ज़्यादा आता है, लेकिन हाँ वो ट्रांसपेरेंट आता है। कहने का मतलब है कि इस अंडे का जो सफ़ेद वाला पार्ट होता है उस तरह का आपका डिस्चार्ज आ रहा है, तब तो सारी चीज़ें ठीक है। लेकिन अगर डिस्चार्ज अगर रेड कलर का आ रहा है, ब्राउन कलर का आ रहा है, ग्रीन कलर का आ रहा है, डीप येलो कलर का आ रहा है, तो इस डिस्चार्ज को अच्छा नहीं माना जाता एक हेल्दी प्रेगनेंसी के अंदर। तो एक हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए अपने डिस्चार्ज को भी आपको नोटिस करते रहना है। अगर सही नहीं आ रहा है तो आप तुरंत डॉक्टर से मिलिए, इस पर कोई भी घरेलू नुस्खा जो है वो वर्क नहीं करता है। और अगर मैं लास्ट यहाँ पे फोर्थ पॉइंट की बात करूँ, हेड डाउन जाने के बाद कहाँ दर्द होता है? हेड डाउन जाने के बाद आपके कमर के हिस्सों में दर्द होता है, नाभि के निचले हिस्सों में दर्द होता है। और अगर मैं यहाँ पे लास्ट पॉइंट की बात करूँ तो यहाँ पे क्या है कि हलचल कहाँ फील होती है बच्चे की? तो देखिए बच्चे की जो हलचल है, मैंने पर्सनली नोटिस किया, यहाँ पेट में ऊपर में हलचल फील होगी, क्योंकि बच्चे का जो पैर है वो ऊपर में रहेगा तो ऊपर में हलचल फील होगी। और साथ ही साथ अगर मैं एक बात करूँ, जैसा कि जिनका सेवन एट 9 month चल रहा है वो समझ सकती हैं इस चीज़ को कि जब भी पेट में बच्चा अपने हाथ या पैर को एक उठाता है, एक तो होता है हलचल करना बच्चों का, एक होता है अपने शरीर के एक पार्ट को, सबसे ज़्यादा बच्चे सर को उठाते हैं पेट के अंदर, तो वो सर जो है वो नाभि के निचले हिस्से में बच्चे बहुत ज़्यादा उठाने लगते हैं, तो वहाँ भी दर्द होने लगता है बच्चों के सर उठाने के कारण। तो इस तरह के दर्द का सामना करना पड़ता है। आई थिंक गाइज यहाँ मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे कमेंट कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं आपके कमेंट को ज़रूर पिक करने वाली हूँ। Thanks for watching. तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।